दोस्तों saregamapa का आज का एपिसोड बहुत ही शानदार हुआ और आज का ये एपिसोड कंटेस्टेंट के लिए चैलेंज से भरा हुआ था, जिसमें एक कंटेस्टेंट दूसरे कंटेस्टेंट को चैलेंज करता हुआ दिखाई दिया, जहां अब्दुल, सोनिया, रिकबासु, एल्बर्ट, निष्ठा समेत सभी कंटेस्टेंट ने अपने परफॉर्मेंस से जजेस को स्टैंडिंग ओवेशन देने के लिए मजबूर कर दिया। तो वहीं saregamapa के आज के एपिसोड के अंत में आठवें OG Winner का अनाउंस किया गया। जी हाँ, आज saregamapa में जिस कंटेस्टेंट को OG Winner बनाया गया है उसका नाम आपको भी हैरान कर देगा, क्योंकि उस कंटेस्टेंट ने आज शानदार परफॉर्मेंस देकर OG Winner का खिताब अपने नाम कर लिया है। जी हाँ, तो आखिर saregamapa के इस नए वीक में जजेस ने किस कंटेस्टेंट को OG Winner बनाया है और कौन बना इस वीक का परफॉर्मेंस ऑफ द वीक? क्या इस वीक अब्दुल को OG Winner बनाया गया है या फिर एल्बर्ट बने हैं इस वीक के OG Winner, या कहीं एक बार फिर से निष्ठा को OG Winner तो नहीं बनाया गया? तो सब कुछ जानने वाले हैं आगे की वीडियो में, लेकिन उससे पहले आप कमेंट करके हमें ये बताना कि आपके हिसाब से saregamapa का आठवां OG Winner किसे बनना चाहिए था। देखो, saregamapa के आज के एपिसोड में सभी कंटेस्टेंट का परफॉर्मेंस एक लेवल अप हुआ। अब चाहे वो एल्बर्ट और रिकबासु का चैलेंज परफॉर्मेंस हो या स्नेहा और अब्दुल का माइंड ब्लोइंग परफॉर्मेंस हो, सभी का परफॉर्मेंस हम सभी को एक अलग ही लेवल पर ले गया। लेकिन जब सभी कंटेस्टेंट का परफॉर्मेंस खत्म हुआ तब शो के होस्ट ने सभी ओजी वजर कंटेस्टेंट को स्टेज पर बुलाया और शो के इस वीक के आठवें OG Winner का अनाउंस किया गया। जी हाँ, तो saregamapa के आठवें OG Winner जिस कंटेस्टेंट को बनाया गया है उस कंटेस्टेंट का नाम है निष्ठा शर्मा। जी हाँ, निष्ठा को एक बार फिर से OG Winner बनाया गया है और अब saregamapa में निष्ठा तीसरी बार OG Winner बन चुकी हैं, जबकि सभी ऑडियंस को लगा था कि इस बार अब्दुल OG Winner जरूर बनेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। और सच बताऊं तो शो के जजेस का ये सही डिसीजन है, क्योंकि निष्ठा का आज का परफॉर्मेंस सच में सबसे अच्छा हुआ है। तो आप बताओ कि आपके हिसाब से saregamapa के इस नए वीक में किस कंटेस्टेंट को OG Winner बनाया जाना चाहिए था। आप सभी अपनी राय कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।